पिछले हफ्ते हमने बात की कि हार्ट अटैक क्या होता है, क्यों होता है। आज हम बात करने वाले हैं इसके ट्रीटमेंट की। तो देखिए, जैसे आपको कोई कार्डियोवैस्कुलर सिम्टम होता है, सीने में दर्द होता है या कुछ घबराहट वगैरह होती है, तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर आपका बीपी चेक करते हैं, पल्स चेक करते हैं, ईसीजी करते हैं, इको करते हैं और ज़रूरत पड़ी तो एंजियोग्राम भी निकालते हैं। और फिर असेस किया जाता है कि आपकी सिचुएशन क्या है और आपकी कंडीशन के हिसाब से फिर आपका ट्रीटमेंट तय होता है। या तो आपको दवाइयाँ दी जाती हैं या फिर सर्जरी, एंजियोप्लास्टी या बाईपास की बात होती है। तो पहले हम दवाइयों को समझने की कोशिश करें। तो कार्डियक ब्लॉकेड या हार्ट अटैक से संबंधित चार पांच दवाइयाँ नॉर्मली प्रिस्क्राइब की जाती हैं। एक तो एस्प्रिन प्रिस्क्राइब करते हैं खून को पतला रखने के लिए, दूसरा स्टेटिन्स प्रिस्क्राइब करते हैं कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए, तीसरा बीटा ब्लॉकर्स आपके बीपी को सेट रखने के लिए, और चौथा नाइट्रेट्स दे सकते हैं आपको इमरजेंसी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए। और इसके अलावा अगर क्लॉट है तो उसको डिज़ोल्व करने के लिए वारफेरिन या कोई एंजाइम या दूसरी दवाइयाँ दे सकते हैं। तो ये चार पांच तरह की दवाइयाँ दो तीन बार लेनी, कुल मिला के आठ दस गोलियाँ रोज़, ये काम शुरू हो जाता है। अब समस्या ये है कि ये दवाइयाँ बीमारी ठीक नहीं करती हैं, ये खाली सिम्टम्स को सप्रेस करती हैं। और इस वजह से होता यह है कि ये दवाइयाँ लगातार लेनी पड़ती हैं आपको। और अगर आप इसके साथ लाइफ़स्टाइल सुधारें तो थोड़ा ठीक रह सकते हैं, लेकिन अगर आपने लाइफ़स्टाइल पे ध्यान नहीं दिया तो ये दवाइयों की खुराक फिर बढ़ती जाती है और आगे जाके सर्जरी की बात होने लगती है। और ये दवाइयाँ अपने आप में भी काफ़ी गड़बड़ी करती हैं। जैसे कि एस्प्रिन जो कि आप खून पतला करने के लिए लेते हैं, उससे खून पतला होता है, लेकिन वो खून कई दफ़ा ब्रेन में जाके लीक हो जाता है, ब्रेन हेमरेज हो जाता है और डेथ भी हो सकती है। आ, आ, दूसरी दवाई जो कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए लेते हैं स्टेटिन्स, वो दवाई की प्रॉब्लम्स हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। और जो मेजर उसकी प्रॉब्लम है वो ये है कि वो न्यूरोमस्कुलर एजिंग करती है, तो हार्ट खुद एक मसल है तो हार्ट को कमज़ोर कर देती है। बीटा ब्लॉकर्स की दिक्कत ये है कि बीटा ब्लॉकर्स इस तरीके से काम करते हैं कि नॉर्मली वो ब्लड की सप्लाई कम कर देते हैं, हार्ट बीट कम करते हैं। तो इस वजह से क्या होता है कि पूरे शरीर में ठीक से ब्लड पहुंचता नहीं है। ख़ास तौर से जैसे आपकी उंगलियां हैं, पंजे हैं, जो लोग बीटा ब्लॉकर्स लेते हैं उनको अक्सर इन जगहों पे ठंड सी लगती रहती है, झुनझुनी सी होती रहती है, तो एक ब्लड सप्लाई जो है वो कंप्रोमाइज़ होती है। ये मान लीजिए दवाइयाँ आप लेते हैं, लेकिन अगर आप इसके साथ लाइफ स्टाइल नहीं सुधारते हैं अपनी, तो क्या होगा कि फिर आपकी कंडीशन धीमे धीमे डिटोरिएट होने लगेगी और फिर सर्जरी की ज़रूरत होगी, डॉक्टर आपको सर्जरी कराने की बात करेंगे।
आ, तो ये सर्जरी भी हम समझ लेते हैं। तो सर्जरी दो तरह से होते हैं, एक तो कहते हैं कि एंजियोप्लास्टी और दूसरी बाईपास सर्जरी। तो एंजियोप्लास्टी में क्या करते हैं कि आपके जांघ के पास से या आपकी कलाई से एक डिवाइस अंदर भेजते हैं, स्प्रिंग जैसी, स्टेंट बोलते हैं, और हार्ट में जहाँ ब्लॉकेड है वो वहाँ जाके फैल जाता है। तो फैलने से क्या होता है कि फिर ब्लड सप्लाई वहाँ पे फ्लो चालू हो जाता है। और मान लीजिए आपकी सिचुएशन और ज़्यादा ख़राब है और तो फिर डॉक्टर आपको बाईपास की बात करेंगे। और बाईपास में ये होता है कि आपके शरीर से कहीं दूसरी जगह से एक नस निकाल के और हार्ट के पास जो ब्लॉक है उसके पास में लगा देते हैं, तो एक तरह से एक बाईपास अरेंजमेंट बन जाता है और खून वहाँ से चालू हो जाता है। लेकिन इन दोनों की कई समस्याएँ हैं। पहली समस्या तो ये है कि आफ्टर ऑल ये हार्ट की सर्जरी है तो लाइफ थ्रेटनिंग होती है, कई दफ़ा ऑपरेशन ट्रेवल पे ही डेथ हो जाती है। दूसरी बात यह है कि ये महंगी बहुत है दोनों ही, एंजियोप्लास्टी भी और बाईपास भी। और एक और प्रॉब्लम इसके साथ महंगाई के साथ जुड़ी ये है कि ये कोई वन टाइम सोल्यूशन नहीं है। आज जैसे एंजियोप्लास्टी है तो उसमें पहले जो मेटल के स्टेंट्स आते थे तो उनमें क्या होता था कि बॉडी उनको फॉरेन कंसीडर करती थी और साल छः महीने में फिर डिपॉजिट कर देती थी और साल छः महीने में फिर से कराओ। अभी कुछ ड्रग इल्यूटिंग आ गए हैं, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि ये ड्रग इल्यूटिंग है, ये खुद हार्ट अटैक की संभावना को बढ़ाते हैं। फिर अब तीसरे नए आए हैं, बायोडिग्रेडेबल कहते हैं इनको। तो बायोडिग्रेडेबल ये है कि स्टेंट कुछ दिनों में अपने आप ख़त्म हो जाएगा, बॉडी में से निकल जाएगा। अब पॉइंट ये है कि वो जो स्टेंट है वो प्लाक तो वही है, उसको थोड़ा उसने थोड़ा खिसकाया है और जब वो डिग्रेड हो जाएगा तो फिर क्या होगा उस प्लाक का, ये समस्या की बात है। तो ये तो है कि एंजियोप्लास्टी और बाईपास सर्जरी महंगे भी बहुत हैं और वन टाइम सोल्यूशन नहीं, बार बार कराने पड़ते हैं। इसके अलावा एक बात और है कि इसमें करप्शन बहुत है। ऐसा सुनने में आता है कई दफ़ा अस्पताल ज़बरदस्ती कर देते हैं ये प्रोसीजर्स अपने टारगेट या अपना टर्नओवर बढ़ाने के लिए। और स्टेंट की प्राइसेस में भी बड़ा सुनने में आता रहता है कि कोई दस पंद्रह हज़ार की चीज़ होती है और लाख डेढ़ लाख रुपए उसके लिए ले लेते हैं। तो इनकी प्राइसेस को लेके सरकार ने भी एक कमेटी बनाई थी और उन्होंने अभी इसकी जो प्राइसेस हैं वो साढ़े सात हज़ार से लेके उनतीस हज़ार रुपये तक फ़िक्स कर दी है। लेकिन सुनने में ये आ रहा है कि इसका फ़ायदा मरीज़ों तक नहीं पहुंचा है, अस्पतालों ने बिल बढ़ाने के दूसरे तरीके निकाल लिए हैं। अब इस सब के बीच में दो ऐसी फाइंडिंग हुई हैं, रिसर्च हुई हैं कि जिसने एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा दिया है इन दोनों की प्रासंगिकता पे। आ, पहली जो रिसर्च हुई वो नवंबर माह में पब्लिश हुई थी, एक बहुत ही रेपुटेड जर्नल है लांसेट। उसके बाद फिर ब्रिटिश मेडिकल जर्नल ने उसको कवर किया, न्यूयॉर्क टाइम्स ने कवर किया और दुनिया भर के मीडिया ने उसको कवर किया। और रिसर्च हुई थी ये लंदन का जो national heart and lung institute है, उसमें किया यह गया है कि करीब 200 मरीज़ लिए गए और उनको दो ग्रुप में बांटा। आधे लोगों को एंजियोप्लास्टी करके स्टेंट लगाए गए और आधे लोगों में कुछ नहीं किया, खाली उनको एक स्वांग रचा गया और ये बताया गया कि हाँ उनको भी लगाए जा रहे हैं तो ताकि वो वैसा फील करें। और बाद में जब रिजल्ट एनालाइज किए तो बड़े चौंकाने वाले थे, दोनों को एक जैसा महसूस हो रहा था प्रोसीजर के बाद में, जिनको स्टेंट लगाए गए उनको भी और जिनको नहीं लगाए गए उनको भी। तो जो लोग उसमें इन्वॉल्व थे स्टडीज़ में, उन्होंने ये कंक्लूड किया कि जो स्टेंट लगाने से जो चेस्ट पेन में जो आराम महसूस होता है, पेशेंट अच्छा फील करता है, एक्चुअल में वो एक प्लेसिबो इफेक्ट है। वो इसलिए आ रहा है क्योंकि मरीज़ वैसा सोच रहा है, असल में स्टेंट वहाँ दर्द कम करने के लिए कुछ नहीं कर रहा है। इससे भी चौंकाने वाली रिसर्च अभी आई है इस जनवरी महीने में, आ, और ये स्टडी जापान में हुई। वहाँ करीब 300 साढ़े तीन सौ लोगों पे स्टडी की गई बाईपास और दूसरी कार्डियक Surgeries को लेके, और वहाँ पे उन पेशेंट्स को ऑब्जर्व किया गया कि इनको एक साल में क्या-क्या दिक्कतें होती हैं, क्या होती हैं। तो क्या होता है कि जैसे कोई कार्डियक सर्जरी होती है तो उस टाइम थोड़ी देर के लिए आपके ब्रेन में ब्लड सप्लाई बाधित हो जाती, कम हो जाती है, तो उससे थोड़ा डैमेज होता है। आ, पहले ये मानना था कि जो डैमेज है ये टेम्परेरी है, रिवर्सिबल है, लेकिन अब ये पता चल रहा है कि ये जो डैमेज है ये कम से कम 50% लोगों में ये डैमेज परमानेंट हो सकता है और इस डैमेज की वजह से सर्जरी के एक साल के अंदर कभी भी डिलीरियम हो सकता है। डिलीरियम का मतलब एक थोड़े से टाइम के लिए एक कॉन्शियसनेस में कुछ प्रॉब्लम आएगी और उस थोड़े से ब्रीफ पीरियड में आपको स्ट्रोक हो सकता है, कार्डियोवैस्कुलर डेथ भी हो सकती है। और इनके जो चांसेस हैं स्ट्रोक के और कार्डियोवैस्कुलर डेथ के, ये सर्जरी होने के पहले और सर्जरी होने के बाद में 300% का फ़र्क है। मतलब ये होने के चांसेस 3 गुना बढ़ जाते हैं। तो अब सोचने वाली बात यह है कि लाखों रुपए खर्च करके और इतनी डेंजरस प्रोसीजर कराते हैं किस लिए? ताकि सिचुएशन इम्प्रूव होगी, हार्ट अटैक के चांसेस कम होंगे। लेकिन कमोबेश सिचुएशन ये बन रही है कि इतना खर्चा करने के बावजूद भी जो चांसेस हैं वो बढ़ रहे हैं। अब यहाँ आपको लग सकता है कि मैंने बड़ी निराशा की बात कर दी, एक जो उम्मीद बंधी हुई थी दवाइयों से, सर्जरी से, उसको भी मैंने थोड़ा झकझोर दिया है। पर पॉइंट ये है कि हकीकत पता होनी चाहिए। और आशा की बात यह है कि ये लाइफ स्टाइल से ये बीमारी पूरी तरीके से ठीक हो सकती है। कितना भी ब्लॉकेड हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, अगर आप लाइफ स्टाइल सुधार लें तो ये बीमारी हमेशा के लिए जा सकती है। ये लाइफ स्टाइल कैसे सुधारेंगे, इसकी बात करेंगे हम अगले एपिसोड में।